हिंदी मात्राएं नमस्ते बच्चों आज हम हिंदी मात्राओं में रि की मात्रा के बारे में जानेंगे शुरू करने से पहले आओ रू एंड रू शब्दों को दोहरा लेते हैं रविद उ की मात्रा रू Examples are रुपया means रुपी, रुखना means stop, रुई means cotton, रुची means interest, गुरू means master, रुलाना means to make cry रू मात्रा बिद रू की मात्रा रू Examples are रुमाल means handkerchief, रूफ, शब, रूब, चैप, रूब, वर रूग, रूधना to get angry रूखा means dry, rude अम्रूद मीज़ गवा शुरू मीज़ स्टार्ट और बिगिन आओ अब पढ़ी हुई मात्राओं को दोहरा लेते हैं तो अब तक हमने पढ़ा आ, आ, ई, ई, उ, उ, वावल्स के लिए मात्राएं इस परकार से हैं के लिए कोई मात्रा नहीं होती बाकी स्वरों की मात्राएं इस परकार से हैं एक्जामप्ल सार कमल, माला, हिरन, चीता, गुलाब, कबूतर तुडेश टॉपिक, री मात्रा त बिद री मात्रा विल रीड एस त्री री मात्रा री मात्रा का सिम्बल इस प्रकार से होता है क री की मात्रा क्री ग री की मात्रा ग्री ग री की मात्रा ग्री न री की मात्रा न्री त री की मात्रा त्री आओ बच्चों दिये गए वर्णों को री की मात्रा के साथ पढ़ें क्री, ग्री, ग्री, त्री, द्री, प्री, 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 प प्रिक्ष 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 प्रिक् जिसे हम घर भी बोलते हैं त री की मात्रा न त्रेन त्रेन मेंस ग्रास और जिसे हम घास भी बोलते हैं न री की मात्रा प न्रिप न्रिप मेंस किंग जिसे हम राजा भी बोलते हैं चित्र सहित री मात्रा वाले कुछ अन्याशब्द Some more words with pictures. क्रिशी क्रिशी means agriculture. मात्री मात्री means mother, माता. मा पित्री means पिता, फादर. ग्रिणा ग्रिणा means हेट्रेड. जिसे हम नफरत भी बोलते हैं. क्रिपा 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 means मर्सी. जिसे हम दया भी बोलते हैं. म्रिदा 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 means soil. जिसे हम मिट्टी भी बोलते हैं. घृत means melted butter. जिसे हम घी भी बुलाते हैं. म्रिदू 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 means soft जिसे हम कोमल मुलायम भी कहते हैं क्रिशक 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 means farmer क्रिपान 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 means sword जिसे हम तलबार भी बोलते हैं अम्रित ग्रिहिनी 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 means housewife व्रिशव व्रिशव means ox जिसे हम bell भी बोलते हैं हिरिदय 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 means heart जिसे हम दिल भी बोलते हैं स्रीजन स्रीजन means creation another name for rachna क्रिपया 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 means please आओ दोहराएं लेट्स रिवाइज म्रिग व्रिक्ष ग्रिप ट्रेण न्रेप क्रिशे मात्री पित्री ग्रिणा क्रिपा म्रिदा घ्रेत म्रिदू क्रिशक क्रिपान अम्रेत ग्रिहनी व्रिशब हिरिदय स्रीजन अभी तक हमने री मात्रा वाले शब्दों को पढ़ा अब हम री मात्रा वाले वाक्यों को पढ़ेंगे तो आओ शुरू करते हैं रामू एक क्रिशक था वह क्रिशी करता था उसकी माताजी ग्रिह की साफ सफाई करती थी वह कुशल ग्रिहनी थी एक दिन रितिक तथा रिचा ब्रिगू रिशी की कुटिया गए एक वरिशब खड़ा था एक म्रिग त्रिन खा रहा था वाक्यों बनाए make sentences क्रिशी क्रिशक क्रिशी कर रहा था ग्रिह उसका ग्रिह बहुत बड़ा था व्रिक्ष चीनू व्रिक्ष पर चड़ रहा था ग्रिहनी रिनू कुशल ग्रिहनी थी व्रिशब व्रिशब त्रिन चर रहा था तो बच्चों आज हमने री मात्रा के बारे में जाना Now, let's see some more common words with रि मात्रा प्रिश्वी प्रिश्वी में अर्थ Drishti Drishti means eyesight or vision Srishti Srishti means nature Krishna Krishna means Lord Krishna Or it can be a name of a person तो बच्चों आज हमने री मात्रा के शब्दों के बारे में जाना और री मात्रा के शब्दों को वाक्यों में प्रयोग किया इसी के साथ धन्यवाद बच्चों Thank you children Thank you Thank you Thank you